Padmini Kolhapure इस अस्सी के दशक की वो अभिनेत्री हैं जिन्होंने न सिर्फ लोगों के दिलों पर राज किया, अपनी पहचान इस कदर बनाई कि लोग उनकी हमेशा तारीफ ही करते हैं। लेजेंड राज कपूर की फिल्म सत्यम शिवम सुंदरम में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट रूपा के रोल को प्ले कर पद्मिनी ने लोगों का दिल जीता। क्या आपको मालूम है उनके साथ एक बार ऐसा हुआ कि वो काफ़ी टूट गई थी। बात बताया जाता है राजेश खन्ना की एक फिल्म के लिए ऑडिशन उन्होंने दी थी। ऑडिशन के दौरान एक्टर्स लाइन से गए हुए थे और भी तब padmini kolhapure को कर दिया गया था रिजेक्ट। वो सात दिन और प्रेम रोग जैसी बड़ी फिल्मों की एक्ट्रेस पद्मिनी, जो कि सुपरस्टार अभिनेत्री हैं, उन्होंने सुपरस्टार राजेश खन्ना की फिल्म के रिजेक्शन का सामना किया। पद्मिनी के दिल पर बुरी तरह से ये बात लग गई थी। वो एक्ट्रेस है जो कि बचपन से कैमरा फेस करती आई है और ऐसा रिजेक्शन झेलकर वो काफ़ी तकलीफ में थी। सत्यम शिवम सुंदरम में उनका एक्ट लोग जानते ही हैं कितना शानदार था। दूसरी एक्ट्रेस को काम पर रख लिया गया था राजेश खन्ना के कहने पर, और पद्मिनी की आंखों के सामने ये सब हुआ तो वो रो पड़ी थी। पद्मिनी ने खुद बताया था कि फिल्म चलता पुर्जा के लिए एक चाइल्ड आर्टिस्ट की ज़रूरत थी। चयन बॉलीवुड के सुपरस्टार राजेश खन्ना को करना था और लड़की और भी थी वहां पर बाल कलाकार के रूप में ऑडिशन देने आई, लेकिन पद्मिनी बहुत एक्साइटेड थे इस फिल्म के लिए। उन्हें सेलेक्ट किया जाएगा, उन्हें भरोसा था राजेश खन्ना के साथ काम करने का मौका मिलेगा, इसकी एक्साइटमेंट थी। लेकिन उनकी जगह किसी और को राजेश ने चुना। वो बिल्कुल रो पड़ी थी, उनका दिल टूट गया था। पद्मिनी ने कहा था ऐसे कई मौके आए जब उनके साथ काम करने का उन्हें मौका मिला, लेकिन उस फिल्म को वो भूल नहीं पाई। फिल्म सौतन फिल्म में अपोजिट लीड रोल प्ले करने का उन्हें मौका भी मिला, बहुत बड़ी बात थी। लेकिन वो पहला समय जब वो रिजेक्ट हुई थी वो उसे कभी नहीं भूल पाई है। उन्हें नहीं फर्क पड़ता उनके बारे में क्या कहा जाता है दुनिया भर में, लेकिन राजेश खन्ना की वो तारीफ करना चाहेंगी क्योंकि वो शानदार कलाकार हैं, क्योंकि वो हमेशा उनकी प्रशंसक रही हैं। next nine news से रिपोर्ट।